यदि आप चाहते हैं कि किसी भी इस्त्री के दिल में अपने लिए मोहबत पायदा कर दे किसी भी इस्त्री और पुरुस को 24 घंटे अपने प्यार में टरपाए ताकि वो खोद आपके पास कॉल करे खुद चल कर आये आपसे बाते करे आपसे प्यार करे मेरे प्यार वक्तों स जात दिन आपके प्यार में टडपेगी, महबत करेगी और आप जैसे जैसे चाहिएगा प्यार वैसे ही करेगा, मेरे प्यार भक्तों अगर बार बार वसीकरन करके ठक चुके हैं आप, तो सिर्फ एक बार आज का ये सकती साली वसीकरन टुटका करें और फिर चमतकार मुठी में हो जाएगा, आपके वस में हो जाएगा, आपसे प्यार करने लगेगा, मेरे प्यार भक्तों अगर वसीकरन करके ठक चुके हैं, तो यकीन मानिये, आज के इस वसीकरन टुटका से आपका प्यार आपके वस में हो जाएगा, आपका प्यार आपसे कितना भी दूर क्यों ना हो आपसे मोहबत करने लगेगा खराब से खराब रिष्टा अगर सुधारना चाहते हैं बैवाही की जीवन और लव लाइफ जीवन सुधारना चाहते हैं तो एक बार थोरी सी मातरा में नमक लेकर के रात को सोते समेश वसिकरन टुटका को करियेगा और चमतकार हमेशा के लिए देखियेगा आपका प्यार आपके वस्म हो जाएगा मेरे वक्त तो वसिकरन आपने काफी परकार के देखे होंगे लेकिन नमक का वसिकरन टुटका मैं आप सभी को बता दो इतना प्रचंड होता है कि कभी भी इसके आसर को कोई भी कम नहीं कर सकता है जिस किसी के लिए अगर गलती से भी मजाक में भी इस वसिकरन टुटका को करते हैं वह इस्तरी हमेशा के लिए आपके प्यार में दीवान हो जाएगी खुद बोलेगी कि मैं आपसे प्यार करती हूँ मैं आपके बगार नहीं रहा पाऊंगी मैर वक्तो महबत में जित हासिल कैसे करना है प्रेमी या प्रिमिका के दिल में महबत पैदा करके साधी के लिए बात कैसे मनमाना है आईए बताते हैं उसके पहले अगर आपने अभी तक मेरे चानल को सस्क्राइब ने किया तो चानल को सस्क्राइब करके बेल घंटी को जोर दवाईएगा ताकि हम जितने उबढ़ाएंगे सबसे पहला आपी के पास में जायागा मेरे प्यार वक्तो अगर आपका प्यार आपको छोर कर चला गया है आप उसको हर हाल में पाना चाहते हैं तो एक बार आप नमक का इस बसिकन तुटका को घर वैठे जरू करे मेरे भक्तो आज कल के प्यार में मानिये की सौ में से नबे परसेंट लोगों को धोखा मिलता है धोखा मिलने के बाद भी मरे भक्तो अगर आप भी अपने प्यार को पाने के लिए ट्रयाप रहे हैं चाहते हैं कि आपका भी प्यार आपके लिए टड़ पे आपके पास खुद चल कर आए तो एक बार ये वसिकन तुटका जैसे ही घर बैठे करिएगा चमतकार हमेशा के लिए देखिएगा ये पल भर में अशर दिखाने वाला वसिकन तुटका है देखिए कैसे करना है आई बताते हैं सबसे पहले मरभक्तो आप थोरी सी मातरा में नमक ले लिजिएगा क्या लिजिएगा नमक अपने ही घर्च लेना है इसके लिए कहीं भी जाने की जरुवत नहीं है आपके घर में नमक होगा हर किसी के घर में होता है इसा वात नहीं है खाने की चीज है नमक थोरी सी मातरा में लेना है बाएं हतेली में रख लेना है जैसी के मैंने रखा हुआ है रात को खाना पिना खाने के बाद में जैसे ही आप सोने जाते हैं तो ध्यान दीजिएगा अगल बगल के सभी लोग जब सो जाएंगे तो आप क्या किजिएगा नमक को हाथ में ले करके दाहिने हाथ से इस परकार से आपको क्या करना है मिलाना है क्या करना है दाहिने हाथ से इस प्रकार से क्या करना है मिलाना है छोना है मिलाना है और मिलाते मिलाते आपको अपने मन में सकती साली साबर वसिकरन मंत्र का उचारन करना है जो की सिध है और आजमाया गया है पल भर में इस मंत्र से आपका प्यार आपके वस्म हो जाएगा आपके लिए टर्पियेगा आपके आगे पीछे गुमेगा देखिएगा जैसे मंतर को बोलिएगा आपका प्यार आपके वस्म होगा मंतर सुन लिजिए मंतर इस प्रकार से हैं ओम रिम नमो क्लीम क्लीम नमो श्रीम चाम उंडे अमुकी में वस्मनाए कुरु कुरु स्वाहा इस मंतर में अमुकी के जगह पे मरवक्तो मंतर कुछ आपको लंबा दीख रहा होगा लेकिन विडियो को आप सेव कर लिजिएगा या बैग करके देखियेगा सही से मंतर को सुनिए या लिख लिजिए मंतर को जैसे बोलिएगा आमुकी के जगह पे प्यार का नाम ले उस इस्तरी का उस पुरूस का नाम बोले जिसको अपने प्यार में टरपाना चाहते हैं, जिसके दिल में महबत पैदा करना चाहते हैं, पती को वस्मि करना चाहते हैं, पतनी को वस्मि करना चाहते हैं, तो उसका नाम बोले, जैसे मंतर में नाम बोलिएगा, आप इस परकार से नमक को मिलाते मिलाते, इस पर फूंक ल आतर थोड़ी से मातरा में नमक किसी भी नमकीन खाने के चीज में जैसे किसबूजी हो या कोई भी चीज खाने का हो उसमें मिला देना है इसको और बिना बताए चुपके से उसे प्यार को खिला दिजिएगा आपनेência सकते हैं किसी और को दे दिजिए खिलाने के लिए बस आएगा आपका प्यार मैं वादय करता हूँ कि 5-10 मिनिट के भीतर में ही आपके नाम का माला जपने लगेगा आपके प्यार मिट्रे अपने लगेगा खुद मिलने की कोशिज करेगा खुद कॉल करेगा बाते करेगा और इसका असर हमेशा के लिए रहेगा किसी के हटाने से असर काम नहीं होगा मेरे वक्त तो अगर आपने अभी तक मिल चानल को सब्सक्राइब ने किया है तो चानल को सब्सक्राइब करके बेल घंटे को जोड़ता हूँ कि तक हम जितने उड़ाएंगे सबसे पहले आपके पास में जाएगा